नमस्कार जोहार, आप देख रहे हैं samachar plus jharkhand Bihar और तमाम दर्शकों के साथ आज मैं हूं आपके साथ सुमित रॉय। क्रिकेट का महाकुंभ जो है उसका आगाज हो चुका है, यानी हम बात कर रहे हैं World Cup 2023 की। इस बार किस टीम का पल्ला होगा भारी, team india किस तरीके से है तैयार और कौन से ऐसे प्लेयर हैं जो इस पूरे World Cup में डालने वाले इंपैक्ट, इन सभी चीजों को लेकर के आज हम एक डिस्कशन करेंगे और आपको भी बताएंगे कि किस तरीके से जो स्टैट्स क्या कहते हैं, आंकड़े क्या कहते हैं और किस तरीके से जो पूरी जितने भी 10 टीमें हैं वो किस तरीके से तैयारी कर रही हैं। हमारे साथ क्रिकेटिंग एक्सपर्ट्स भी जुड़ेंगे और युवा खिलाड़ी भी जुड़ेंगे, लेकिन सबसे पहले ये देखिए कि किस तरीके से इस बार World Cup का आगाज हुआ है।
क्रिकेट का सबसे बड़ा महाकुंभ World Cup 2023 शुरू हो चुका है। आईसीसी रैंकिंग के अनुसार टॉप की 10 टीमें इस विश्व कप का हिस्सा है। 12 साल बाद भारत विश्व कप की मेजबानी कर रहा है और पूरा देश इस जुनून और जोश में उमड़ने को तैयार है। team india अपने सबसे बेहतरीन फॉर्म में है, लेकिन जब बात World Cup की आती है तो यहाँ हर टीम एक से बढ़कर एक नजर आ रही है। ऑस्ट्रेलिया और इंग्लैंड सबसे बड़े मजबूत दावेदार के रूप में सामने आ रहे हैं, तो वहीं पाकिस्तान और न्यूजीलैंड किसी को भी चौंकाने का मादा रखती है। देश के अलग-अलग शहरों में 40 दिनों तक चलने वाले इस महाकुंभ में पूरा देश डूब जाने को तैयार है। हमारी शुभकामनाएं team india के साथ हैं कि एक बार फिर वो 1983 और 2011 के लम्हों को वापस लेकर आए।
तो देखा आपने कि किस तरीके से पूरे देश में क्रिकेट का जो बुखार है वो सर चढ़ के बोल रहा है और ये कहना बिल्कुल गलत नहीं होगा कि जिस तरीके से इस बार आईसीसी के टॉप 10 रैंकिंग जो टीम है वो 48 मैच खेलेंगी और इस महामुकाबले को और भी ज्यादा रोमांचक बनाएंगी। हमारे साथ क्रिकेटिंग एक्सपर्ट हैं सुभाष चैटर्जी जी, उनसे हम जानने की कोशिश करेंगे कि किस तरीके से जितनी भी टीमें हैं उनमें सबसे ज्यादा किसके चांसेस हैं इस बार वर्ल्ड कप जीतने के या फिर सेमीफाइनल तक भी पहुंचने के, और team india खास तौर पर जिसकी सबकी निगाहें टिकी हुई हैं वो इस बार किस तरीके से प्रयासरत है। तो सबसे पहले मैं चाहूंगा कि सुभाष चटर्जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है Samachar Plus के तमाम दर्शकों के बीच। आज हम एक बहुत बड़े टॉपिक पर डिस्कशन करने जा रहे हैं और हम ये जानना चाहेंगे कि किस तरीके से आपसे जानना चाहेंगे, क्योंकि आप क्रिकेट को बहुत करीबी से जानते हैं और team india के जितने भी अभी प्लेयर्स हैं उनके बारे में भी आप बहुत अच्छी समझ रखते हैं। आपको क्या लगता है कि इस बार जो क्रिकेटिंग वर्ल्ड कप है, जो world cup 2023 है, वो कितना ज्यादा रोमांचक होने वाला है?
देखिए, सबसे पहले इस Samachar Plus को धन्यवाद देना चाहूँगा कि इस तरह का एक समय पर जिस टाइम वर्ल्ड कप पूरा विश्व देख रहा है, उस टाइम आप लोगों ने हमको बुलाया और इसके ऊपर कुछ बात रखने के लिए बोल रहे हैं।
जी।
सबसे पहले इस वर्ल्ड कप में मैं एक भारतीय होकर नहीं बोल रहा हूँ, मैं क्रिकेट और क्रिकेट की बारीकी को देखते हुए मेरा अपना सोच है कि इस बार वर्ल्ड कप में team india ही सबसे फेवरेट टीम है।
बिल्कुल। अच्छा।
उसका जस्टिफिकेशन जो है वो मेरा है कि एक टीम को सजाने के लिए जो जो प्लेयर की ज़रूरत है, जिस पोजीशन में जिस तरह का प्लेयर की ज़रूरत है, ये इस बार इस टीम में उस तरह का आया।
जी। जी।
आप अगर कॉम्पोजिशन को देखें, सबसे पहले कॉम्पोजिशन, उसके बाद उसका परफॉर्मेंस, और रिसेंटली जो एशियन कप में जो परफॉर्मेंस है उससे जो कॉन्फिडेंस बिल्डिंग हुआ, उसको देखते हुए हमको लगता है कि भारतीय टीम ही इस वर्ल्ड कप में इस बार भी आपके एक प्रबल दावेदार है।
जी। बिल्कुल, लेकिन एक चीज़ और है, इन आंकड़ों की अगर हम बात करें तो न्यूजीलैंड एक टीम है जिनका मैच, पहला मैच जो है वर्ल्ड कप का इंग्लैंड वर्सेस न्यूजीलैंड, उसमें न्यूजीलैंड एक ऐसी टीम है जो पिछले चार बार से सेमीफाइनल में रही है और दो बार से फाइनल में रही है। न्यूजीलैंड कहीं ना कहीं आगे बढ़ते हुए नहीं दिख रही है इंडिया, team india से।
देखिए, न्यूजीलैंड एक टीम है जो कभी भी वर्ल्ड कप में ऐसा नहीं देखा गया कि उसका परफॉर्मेंस वर्ल्ड कप जीतने लायक है, लेकिन उसका वर्ल्ड कप चलने टाइम में जो परफॉर्मेंस है वो परफॉर्मेंस हमेशा अच्छा रहा।
अच्छा। हम्म हम्म। हम्म।
मेरा कहना है कि अगर प्लेयर आपको टीम अच्छा बना, टीम बनने के साथ साथ भी एक चीज़ ध्यान देने पड़ेगा कि इस तरह का मेगा इवेंट्स में किस तरह से उसका जो दबाव है, उसका जो स्ट्रैटेजी है, उसका जो एग्जीक्यूशन है, उस एग्जीक्यूशन में आपको बहुत एक्सपीरियंस प्लेयर की ज़रूरत होता है।
हम्म। जी। जी। हम्म हम्म।
उस मामले में अगर देखा जाए तो भारतीय टीम में इस बार ऐसा बहुत सारे प्लेयर हैं जो काफ़ी वर्ल्ड कप मैचेस खेल चुके हैं और उसका प्रेजेंट जो फॉर्म है उस फॉर्म को आप कंपेयर कर सकते हैं किसी टीम के साथ कि हम उसको बराबरी कर सकते हैं।
जी।
अब है कि मेगा इवेंट्स में किस तरह से परफॉर्म करता है उसके ऊपर डिपेंड करता है। जो इंडिया टीम अगर इस तरह से खेलेंगे तो हमको लगता है कि न्यूजीलैंड भी कमज़ोर पड़े।
जी। तो आपके हिसाब से इंडियन टीम जो है उसका जीतने के चांसेस जो इस बार हैं वो बहुत ज्यादा हैं बाकी टीमों के बनिस्बत। रोहित शर्मा की एक बार बात कर लेते हैं सुभाष जी कि रोहित शर्मा इस बार बतौर कप्तान वर्ल्ड कप में अपने टीम को लेकर के उतरेंगे और पूरे देश भर को ही नहीं पूरे विश्व भर को इस टीम से खासी उम्मीदें हैं। रोहित शर्मा के फॉर्म के बारे में आप क्या कहना चाहेंगे? लेकिन उससे पहले एक और चीज बता दूं कि रोहित शर्मा ने कुछ दिन पहले एक इंटरव्यू दिया था जिसमें उन्होंने कहा था कि अगर मैं 10 ओवर तक टिक गया तब मुझे मेरी ही गलती से मैं आउट होऊंगा, कोई बॉलर मुझे आउट नहीं कर सकता। आपको लगता है कि ये जस्टिफाइड है?
देखिए, रोहित शर्मा कैसा क्रिकेटर है, क्रिकेट एक ऐसा गेम है, बहुत फनी गेम है।
जी।
ये नहीं कि आप पिछले मैच में रन किया तो इस मैच में भी रन करेंगे, इसका कोई गारंटी नहीं होता है।
बिल्कुल।
आपको देखा जाता है कि पांच इनिंग्स में आपका परफॉर्मेंस कैसा है, आपका एवरेज कैसा है, मोर देन 50% है कि नहीं।
हम्म। जी।
इस मामले में रोहित शर्मा एक ऐसा क्रिकेटर है, वो अगर बढ़िया से स्टार्ट करते हैं, बढ़िया से खेलते हैं तो वर्ल्ड में किसी टीम के साथ वो कॉम्पीट कर सकते हैं और इंडिया को एक मजबूत पारी बनाने में मदद करेंगे।
जी। बिल्कुल बिल्कुल। एक बार टीम जी
ये ये कभी नहीं होता है कि हम 10 ओवर रह जाएंगे, रहना ही पड़ेगा। आप मेगा इवेंट टीम का कप्तान है, आपको रहना ही पड़ेगा।
बड़ी जिम्मेदारी हो जाती है उनके ऊपर भी। एक बार टीम जो इस बार की स्क्वाड है team india, हाँ। उसके बारे में एक बार बात कर लेते हैं। लाइनअप में एक बार बता देता हूं, रोहित शर्मा, उसके बाद श्रेयस अय्यर, ये दोनों का जो ओपनिंग पेयर है, हाँ।
जी।
क्या लगता है आपको कि ओपनिंग पेयर कितना बड़ा भूमिका निभाता है? आ, कि, आ, या तो शुभमन गिल है, शुभमन गिल भी आगे आते हैं, ओपनर के तौर पे आते हैं। ये जो ओपनिंग पेयर होता है, चाहे वो कोई भी खिलाड़ी का हो, वो कितना इंपॉर्टेंस रखता है, क्योंकि पूरे मैच में रन्स का जो फ्लो है उसके लिए ओपनिंग पार्टनरशिप कितनी जरूरी होती है?
देखिए, सबसे पहले हम तो अगर बोलेंगे कि अगर हमको टीम बनाने दिया जाए तो ओपनिंग में रोहित शर्मा और शुभमन गिल ही आना चाहिए, ना कि श्रेयस अय्यर।
जी। जी।
श्रेयस अय्यर वन डाउन या टू डाउन आए तो ठीक है, क्योंकि ये जो सर्कल सिस्टम है, ये जो सिस्टम में जिस तरह से परफॉर्मेंस है शुभमन गिल का, और at the same time Rohit Sharma का कुछ शॉट्स इस तरह का है जो सर्कल में बहुत ही इफेक्टिव है, तो स्टार्ट उसी से करना चाहिए।
हम्म। जी। हम्म, हम्म, हम्म। जी।
करके एक ओपनिंग स्टैंड किसी मैच में, वो लो स्कोरिंग मैच को हम चेज करें या बिग टोटल को सेट करें, बोथ दी सिचुएशन में इनिशियल जो 10 टू 15 ओवर्स बहुत इंपॉर्टेंट होता है। वहाँ से एक स्ट्रैटेजी बन पाता है कि मिडल ऑर्डर कैसे खेलेंगे, उसका लोअर ऑर्डर बैट्समैन किस तरह से खेलेंगे, कौन सा रन रेट को मेंटेन करके हमको खेलना है।
हम्म। जी।
ये इसीलिए हमेशा क्रिकेट में ओपनिंग स्टैंड किसी सिचुएशन में, वो टारगेट सेट करने के टाइम में हो या टारगेट चेज करने के टाइम में हो, तो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट जो ओपनिंग स्टैंड अच्छा होना चाहिए।
बिल्कुल।
इस ओपनिंग स्टैंड में एक एक्सपीरियंस प्लेयर है जो रोहित शर्मा, और वो, वो कप्तान है, वो जिम्मेदारी समझते हैं कि मेगा इवेंट्स में किस तरह जिम्मेदारी लिया जाता है, क्योंकि इस टीम में मिडल और स्लॉट में इस तरह से प्लेयर है।
रोहित शर्मा, बिल्कुल। हम्म।
अगर आपको रन रेट को बढ़ाना चाहिए, जो रिक्वायर्ड रेट है, जो एग्जिस्टिंग रेट है, इस इक्वेशन को समझने के लिए मिडिल ऑर्डर में बहुत अच्छा अच्छा प्लेयर है, उसका तो एक अच्छा ऑलराउंडर स्लॉट है, जो जडेजा हो गया, फिर वो पेस बॉलर जो हार्दिक पांड्या हो गए।
हम्म। जी। हम्म।
तो
बिल्कुल, मुझे लगता है कि जितनी भी टीमें खेली उसमें सबसे अच्छे अगर स्लॉट्स कहे जाएं ऑलराउंडर के तो शायद वो team india के पास ही हैं। आपको रोकना चाहूंगा सुभाष जी, हमारे साथ क्रिकेटिंग फैंस हैं कई सारे, वो भी हमारे साथ लाइव जुड़ चुके हैं। हमारी सहयोगी प्रभा हैं, उनसे बात करेंगे और उनसे जानने की कोशिश करेंगे कि उनके अंदर, चूंकि युवा खिलाड़ी हैं सारे और क्रिकेट को बहुत नजदीकी से देखते हैं, दिन रात प्रैक्टिस भी करते हैं नेट्स में, और किस तरीके से उनके अंदर उत्साह देखने को मिल रहा है। प्रभा।
बिल्कुल सुमित, हम team india की बात कर रहे हैं तो Samachar Plus पर भी एक टीम यहाँ पर रेडी है। और आपको याद होगा सुमित, जब Samachar Plus ने आखिरी बार क्रिकेट की यहाँ पर बात की थी तो आईपीएल की बात हो रही थी, कोई चेन्नई को सपोर्ट कर रहा था, कोई मुंबई को सपोर्ट कर रहा था, लेकिन इस बार जो हमारी टीम है वो सिर्फ इंडिया को सपोर्ट कर रही है मिल करके।
बिल्कुल
और सबसे खास बात तो ये है कि ये जो वर्ल्ड कप है वो इंडिया में हो रहा है, इसलिए कोई भी क्रिकेट फैन हो इंडिया का, उसकी एक्सपेक्टेशन लेवल उतनी ही बढ़ गई है।
बिल्कुल।
चलिए साहिल हैं, साहिल, कितनी एक्सपेक्टेशन है इंडियन टीम से कि वर्ल्ड कप ट्रॉफी इंडिया में ही रहेगी?
जी, ये तो कंफर्म है कि world cup world cup trophy India में ही रहेगी, क्योंकि हम लोग के जो अधिकतर प्लेयर है वो सारे इंडियन विकेट में खेल चुके हैं, सारे चीज़ जानते हैं वो इंडियन विकेट में कैसे कैसे गेम को एग्जीक्यूट करते हैं और कैसे सीखते, मतलब सीख सीख के ही वो आगे बढ़े हैं। आईपीएल भी होता है यहाँ पे, डोमेस्टिक सर्किट भी होता है, जिस तरह से वो लोग आगे बढ़ रहे हैं। और प्लेयर भी, प्लेयर का एग्जीक्यूशन सबसे बड़ा इंपॉर्टेंट टॉपिक है, वो कैसे एग्जीक्यूट करते हैं। और जैसे कि हमारे रोहित शर्मा है, जो जो हम लोग कैप्टन है, वो अभी उनका तीसरा वर्ल्ड कप है, 2017 में वो खेले थे, 19 में भी थे और इस साल वो कैप्टन, इस ईयर में वो कैप्टन है, तो उसी हिसाब से वो प्लान किए होंगे। और बात रहा कि फर्स्ट डाउन सेकंड डाउन का, तो वो तो shubhman gill का फिक्स है, वो रहना ही फिक्स है। और KL Rahul, KL Rahul as a wicket keeper batsman खेलेंगे, क्योंकि केएल राहुल अभी फॉर्म में है, अभी हाल फिलहाल ही उनका ऑस्ट्रेलिया सीरीज़ में बहुत सही चल रहा था, सौ भी मारे थे वो एक, वो अभी थोड़ा अपना पिकअप पिक पॉइंट में है, तो उनको रखना ज़रूरी है टीम पे। और हालांकि हम लोग के बॉलर्स तो बहुत सही कर रहे हैं, मोहम्मद सैमी, मोहम्मद सिराज, ये तो आउटस्टैंडिंग बॉलर है, अभी बहुत ज़्यादा इंप्रूव किए हैं ये लोग। As a as a off season, off season ये लोग एनसीए में जाके बहुत मेहनत की, हम लोग के एल भाई भी बहुत ज़्यादा ही मेहनत की एनसीए में जाके।
और मतलब सिराज तो अभी ओडीआई के नंबर वन रैंक के बॉलर है।
नंबर वन रैंकिंग बॉलर है।
अच्छा, क्योंकि रोहित की आपने बात की तो रोहित ने बहुत अच्छा परफॉर्म किया है पिछले वर्ल्ड कप में भी, लेकिन एक बैट्समैन के तौर पर बहुत रन बनाए, अभी कैप्टन के तौर पर आ रहे हैं, तो मतलब कि जब इंसान कैप्टन को देखता है, जैसे धोनी थे, तो लीडरशिप होती है, टैक्टिक्स होते हैं कि वो किस प्लेयर पर कितना विश्वास कर रहे हैं। धोनी, रोहित कैसे कैप्टन है?
मैम ये चीज़ वो खुद बता चुके हैं, वो तीनों फॉर्मेट में अभी इंडिया नंबर वन पे है। तो इंडिया कितना डोमिनेट कर रहा है ये तो बताने की ज़रूरत नहीं, क्योंकि तीनों नंबर पे राज कर रहा है। और हम
नहीं, मतलब जैसे हम धोनी को बोलते हैं कि वो बहुत एक काम कूल कैप्टन है, तो रोहित कैसे कैप्टन, वो कैसे हैंडल करते हैं इंडिया?
मैम वो भी क्योंकि आप आईपीएल भी एक अच्छे टूर्नामेंट है, उसमें भी उन्होंने पांच ट्रॉफी जीती हुई है, एक्सपीरियंस भी उनके पास बहुत है। वो पिछले सीजन में आई थिंक मेरे को फाइव सेंचुरी मारे थे, 2019 वाली में। और इनका अभी कप्तानी भी एक नंबर पे चल रहा है क्योंकि सारे मैच विनर प्लेयर हैं।
अच्छा, सारे मैच विनर प्लेयर हैं। ऑलराउंडर्स की बात करते हैं, जडेजा है, हार्दिक पांड्या है, ये दोनों पर बहुत उम्मीद रहती है इंडियन टीम को।
जैसा कि पहले हार्दिक पांड्या बॉलिंग भी नहीं कर पा रहे थे, अभी हार्दिक पांड्या बॉलिंग भी कर ले रहे हैं। इस हिसाब से इंडिया के जीतने के चांसेस और बढ़ चुके हैं ये। और फिर जडेजा भी और अच्छे फील्डर भी है हार्दिक पांड्या, और अच्छे ये बॉलर भी है, लेफ्ट आर्मर है जडेजा, वो लेफ्टी बैटिंग भी कर सकते हैं। और बीच बीच में वो एक एक बैट्समैन और एक बॉलर और एक अच्छे फील्डर के होने के नाते अपनी टीम को भी ये कर सकते हैं, <clears throat> अपना हंड्रेड परसेंट दे सकते हैं।
अच्छा, shubhman gill के बारे में अंदर भी स्टूडियो में बात हो रही थी कि वो थर्ड नंबर पर आते हैं, लेकिन शायद उन्हें सेकंड नंबर पर भी रखा जा सकता था।
नहीं नहीं, ये तो कोहली के रहने पे वो थर्ड नंबर पे आए थे, बट ऐसे वो तो वो ओपनर हैं और वो रोहित शर्मा के साथ ओपनिंग करेंगे, ये तो फिक्स है। क्योंकि
अच्छा, अभी तो वो श्रेयस अय्यर और रोहित शर्मा कर रहे हैं।
नहीं नहीं, रोहित शर्मा और shubhman gill मेरे हिसाब से तो अभी हाँ, श्रेयस अय्यर चार नंबर पे बहुत अच्छा है।
वही होना चाहिए। हम्म।
अ, रोहित शर्मा आपका ओपनिंग हो गया।
बिल्कुल प्रभा, तो हमने जिस तरीके से वहां जितने भी क्रिकेटिंग फैंस हैं आपके साथ जुड़े हुए, वो बता रहे हैं कि team india के चांसेस बहुत ज्यादा हैं और सबका एक दृढ़ भरोसा है, रोहित शर्मा हो चाहे वो पूरी स्क्वाड हो। लेकिन हमारे साथ स्टूडियो में अभी सुभाष चैटर्जी जी जुड़े हुए हैं जो क्रिकेटिंग एक्सपर्ट हैं, उनसे हम चर्चा कर रहे थे। सुभाष जी, जो सबसे ज्यादा टीम जो परेशान करने वाली दिख रही है अभी, जिसका पहला मैच भी होना है team india के साथ 8 अक्टूबर को, वो है टीम ऑस्ट्रेलिया। टीम ऑस्ट्रेलिया को लेकर के आप, आप क्या सोच रखते हैं और किस तरीके से आपको लगता है कि वो एक चैलेंजर के तौर पर team india के सामने उभर के आ रही है पूरे टूर्नामेंट में?
देखिए, ये जो टीम ऑस्ट्रेलिया है बहुत ही ज़बरदस्त टीम है, लेकिन रिसेंटली ऑस्ट्रेलिया के साथ इंडिया का जो परफॉर्मेंस रहा वो इंडिया का हमेशा डोमिनेंस रहा।
जी। जी।
जहाँ तक सवाल है कि इंडियन सॉइल में है, अगर ये मैच अगर ऑस्ट्रेलिया में होता तो एक नंबर ज़्यादा हम देते ऑस्ट्रेलिया को, लेकिन इंडियन सॉइल और इंडियन विकेट में खेलने के लिए, ऑस्ट्रेलिया को खेलने के लिए काफ़ी प्लेयर को टेक्निकल एडजस्टमेंट की ज़रूरत है।
हम्म। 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 हम्म, हम्म, हम्म।
उस टेक्निकल एडजस्टमेंट में कभी-कभी फ्लॉज कुछ आ जाता है, जिसका इंडियन टीम में वो प्लेयर को वो प्रॉब्लम नहीं है।
जी।
इंडियन सॉइल में खेलने का आदत है, उसका बाउंस के बारे में उनको जानकारी है, वो खेल सकते हैं। इसीलिए ये मैच इंडियन सॉइल में अगेंस्ट ऑस्ट्रेलिया हमेशा इस कॉम्पोजिशन में, जो टीम कॉम्पोजिशन है, हमेशा हमको लगता है कि ऑस्ट्रेलिया थोड़ा सा
तो कहीं ना कहीं इंडिया का जो पलड़ा है वो ऑस्ट्रेलिया से इन कंडीशंस में कहीं ना कहीं भारी रहेगा।
हाँ भारी रहेगा।
ऑस्ट्रेलिया की एक बार टीम की बात कर लेते हैं सुभाष जी, अच्छे अच्छे प्लेयर्स हैं यहाँ पे, डेविड वार्नर, मार्कस, फिर उसके बाद स्टीव स्मिथ हैं, ट्रेविस हेड हैं और कप्तानी जो कर रहे हैं पैट कमिंस। पैट कमिंस के पास उतना अनुभव मुझे नहीं दिख पा रहा है, लेकिन फिर भी इस बार टीम की दारोमदारी उनको दी गई है। क्या लगता है कितना टर्नओवर कर पाएंगे अपने कैप्टनसी से इस पूरे सिचुएशन को?
देखिए, क्रिकेट कैसे भी टीम बने, क्रिकेट में क्रिकेट कप्तान का बहुत बड़ा रोल है।
जी। हम्म।
उस मामले में अब अगर देखेंगे पैट कमिंस जितना भी मैचेस में ये किए, कप्तानी किए, कभी उनको लगा नहीं कि स्ट्रैटेजी के लिए वो बहुत अच्छे तरह से करते हैं, जिस तरह से प्रीवियस जितना भी ऑस्ट्रेलियन कप्तान थे, वो स्मिथ हो या जो पुराना जितना प्लेयर्स है, हमको लगता है कि ये कप्तानी और कप्तानी का जो कमान दिया गया पैट कमिंस को, इसमें कहीं पर ऑस्ट्रेलिया गलत कर सकते हैं।
जी। हम्म।
और जहाँ तक बैट्समैन का सवाल है, कुछ बैट्समैन हैं वो एक्स्ट्राऑर्डिनरी बैट्समैन हैं, वो उस, उसको कॉन्टेस्ट करने के लिए मेगा इवेंट्स में आपको जगह में बॉल डालना है। ये साल भर आईपीएल में खेलते हैं, वो जानते हैं कि कौन प्लेयर को कहाँ बॉल डालना है। अगर उस लाइन में बॉल डालेंगे तो हमको लगता है कि ऑस्ट्रेलिया के साथ इंडियन सॉइल में हमेशा इंडिया अच्छा टीम है।
एक और टीम है सुभाष जी जिसका खास तौर पे इंडिया में जितने भी क्रिकेटिंग फैंस हैं वो बेसब्री से इंतजार करते हैं, और वो टीम है पाकिस्तान।
जी
इंडिया वर्सेस पाकिस्तान का मैच सिर्फ मैच क्रिकेट मैच नहीं होता, वो एक इमोशन है, दोनों ही कंट्रीज से जुड़ा हुआ है और लोग इतने ज्यादा भावुक हो जाते हैं इन दोनों टीम्स के मैच को लेकर के कि उसका कोई उसकी कोई हद नहीं होती है। 14 अक्टूबर को इंडिया पाकिस्तान का भी मैच होना है। पाकिस्तान के कई सारे ऐसे प्लेयर्स हैं जो अभी अच्छे फॉर्म में चल रहे हैं। पाकिस्तान की टीम के बारे में आपकी क्या सोच है?
देखिए, पाकिस्तान टीम जहाँ तक मेरा सोच है कि पाकिस्तान टीम का बॉलिंग जितना अच्छा है उसका फील्डिंग भी उतना ही ख़राब है।
जी।
इंटरनेशनल क्रिकेट में अगर किसी fielding side one day cricket में या लिमिटेड ओवर क्रिकेट में अगर उसको सपोर्ट नहीं करेंगे तो किसी टीम को डोमिनेट नहीं कर सकते।
जी। जी। हम्म बिल्कुल।
पाकिस्तान का जहाँ तक मेरा ऑब्जर्वेशन है उसमें उसका जो फील्डिंग है वो उसमें काफ़ी मेहनत करने पड़ेंगे और काफ़ी उसको अच्छा करने पड़ेंगे।
हम्म। हम्म।
और जहाँ तक इंडिया और पाकिस्तान का मैच है, देखिए ये मैच एक टेंस्ड मैच रहता है, जो नर्व को पकड़ कर रखेगा, जो इस चीज़ को एक अच्छा मैच की तरह ट्रीट करेंगे, ना कि पाकिस्तान को हराना है।
हम्म। जी बिल्कुल।
हमको एक अच्छा मैच एक टूर्नामेंट में खेल रहे हैं, हमको परफॉर्म करना है, हमको सिचुएशन का एनालिसिस करना है, जिस सिचुएशन में जैसे डिमांड करता है हमको एग्जीक्यूशन उस तरह से करना है।
बिल्कुल।
ये सोच के खेलेंगे तो पाकिस्तान इंडिया को हरा नहीं सकता।
एक फास्ट बॉलर है पाकिस्तान की टीम में शाहीन अफरीदी, जो इन दिनों काफी ज्यादा सुर्खियों में है अपने परफॉर्मेंस के ही बदौलत। शाहीन अफरीदी इस पूरे वर्ल्ड कप में खासतौर पे इंडिया के विरोध विरुद्ध में कितना इंपैक्ट ला सकते हैं अपनी टीम के लिए?
देखिए शाहीन अफरीदी बहुत बढ़िया बॉलर है। एक बॉलर को जो जो चीज़ ज़रूरत है, उसका रनअप है, उसका बॉल स्विंग करता है, इनकमिंग डिलीवरीज है, बहुत कंसिस्टेंट है।
बिल्कुल। हम्म।
लेकिन यही है कि बैट्समैन को भी अपना एप्लीकेशन है, बैट्समैन को भी देखने पड़ेंगे कि अगर स्विंग कर रहा है तो उस सिचुएशन में हमको किस तरह से खेलना है।
हम्म। हम्म। और क्योंकि हमने विराट कोहली को देखा भी था पिछले मैच में, पिछला जब उन्होंने टूर्नामेंट खेला था कि उसमें शाहीन अफरीदी की बॉल पे सीधा उठा करके उन्होंने वेस्ट हाइट से छक्का मार दिया था।
Exactly।
तो कहीं ना कहीं मुझे लगता है कि उतनी ज्यादा प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए। लेकिन चूंकि हमारे पास बुमराह भी हैं जो नेट में वो प्रैक्टिस करवाते जरूर हैं कि स्पीड की भी प्रैक्टिस और उसके बाद से जो डेथ ओवर्स में या फिर हम कहें कि यॉर्कर जिस तरीके से वो फेंकते हैं उसमें कोई उनका जवाब नहीं है।
हाँ।
प्रभा हमारे साथ जुड़ी हुई है, उनके साथ कई सारे क्रिकेटिंग फैंस भी हैं, उनसे भी जानने की कोशिश करेंगे। प्रभा, पाकिस्तान और इंडिया का मैच जो होता है वो एक इमोशन से बढ़ करके है, वो सिर्फ दो टीम नहीं खेल रही होती है, ऐसा लगता है कि दो देश जो है वो आपस में भिड़े पड़े हैं इस मैच को लेकर के। तो उनसे जानने की कोशिश करूंगा, जितने भी आपके साथ क्रिकेटिंग फैंस हैं उनका क्या कहना है इन दोनों टीमों को लेकर के।
बिल्कुल सुमित, जब पाकिस्तान की टीम यहाँ पर आई थी तभी से वो न्यूज़ में आ गया था कि कैसे वो यहाँ आई है, इंडिया ने कैसे पाकिस्तानी टीम का स्वागत किया है। और तब से और ज़्यादा जो आप कह रहे थे कि जो पाकिस्तान इंडिया का मैच होता है वो इमोशन से जुड़ा होता है, चाहे वो कोई क्रिकेट फ़ैन हो या ना हो, इंडिया पाकिस्तान का मैच कोई मिस नहीं करना चाहता है।
बिल्कुल।
और अभी जो ये वर्ल्ड कप की सिचुएशन है 2011 से बिल्कुल सिमिलर है। और अगर हम हमेशा, जैसा कि हम पहले भी सबसे बात कर रहे थे, दिल से सभी ये चाहते हैं कि इंडियन टीम ही जीते, वर्ल्ड कप की जो ट्रॉफी है वो यहीं रहे। लेकिन दिमाग से जब हम सोचते हैं, और जैसे कि स्टूडियो में भी बात हो रही है, अलग अलग टीम है, सबकी अपनी स्ट्रेंथ है, कमजोरियां हैं। अभी हम पाकिस्तान टीम की क्योंकि बात कर रहे हैं तो पाकिस्तान की टीम की थोड़ी बात करते हैं। बाबर आजम हो गए, वो अभी नंबर वन बैट्समैन पर आ रहे हैं, फिर रिजवान एक बैट्समैन है, बॉलर शाहीन का नाम आ रहा है, तो कितनी मजबूत है पाकिस्तान की टीम?
वो टीम तो मज़बूत है, लेकिन इंडिया के बैट्समैन भी विराट कोहली वो है, तो शाहीन अफरीदी और वो रिजवान, तो वो लोग तो वो लोग तो विराट कोहली के सामने कुछ है नहीं।
रिजवान। अच्छा चलिए, अच्छा एक और चीज़ है कि ज़्यादातर जो उसमें न्यू प्लेयर्स हैं वो कभी इंडिया में अभी उतना उनके लिए फेमिलियर पिच रहा नहीं है, क्योंकि आईपीएल वगैरह में वो रहते नहीं है, तो उसका एक डिसएडवांटेज मिल सकता है।
डेफिनेटली डिसएडवांटेज मिलेगा उनको, क्योंकि उनको पहला मैच तो कुछ बोल नहीं सकते, टाइम तो लगेगा सबको देखने के लिए, पर एक्चुअल वो लोग जो अभी प्रैक्टिस मैच खेल रहे हैं, जो जहाँ पिच पे इंडिया का डिफरेंट डिफरेंट पिचेस में प्रैक्टिस कर रहे हैं, उससे बहुत इफेक्ट करे, करेगा। और जैसे पाकिस्तान टीम फॉरेन जाती है, इंग्लैंड वगैरह सब खेलने जाती है, तो वहाँ का पिचेस और इंडिया का पिचेस बहुत डिफरेंट है। वो लोगों को बॉलिंग करने में इसलिए दिक्कत होगा क्योंकि पाकि फॉरेन का पिचेस बहुत स्विंग होता है, वहाँ बहुत हवा चलता है, और इंडिया में ये सिचुएशन नहीं है। इंडिया का पिच थोड़ा हार्ड है। और as a batting as a batting line में देखेंगे तो बाबर आजम जो है वो भी एक डेफिनेटली एक तरह से सर्वाइव कर जाएंगे, वैसे दिक्कत की बात नहीं है, लेकिन प्रॉब्लम होगा उनको भी। बाबर आजम हो गए, इफ्तिखार अहमद हो गए, और जो कि पाकिस्तान के जो विकेट कीपर है, शायद उनका नाम याद नहीं आ रहा मुझे, लेकिन फिर भी रिजवान अहमद, रिजवान अहमद भी बहुत बढ़िया बैट्समैन है, पर वो लोगों को ये है कि वो लोग सिचुएशन देख के ही खेलना पड़ेगा उनको। ज़रूरी ये बात नहीं है कि पिच है या नहीं है, लेकिन वो लोगों को as a as a match player ही खेलना पड़ेगा।
अच्छा, शाहीन की बात करते हैं, उनको ईगल शायद कहते हैं, बड़े तेज़ बॉलर हैं और कम समय में बहुत सारे विकेट दिए हैं अपनी टीम को, तो वो एक टफ मतलब कि मुश्किल बन सकती है team india के लिए।
मैम बन सकती है, लेकिन विराट के पास जितना एक्सपीरियंस है उसने पिछले मैच में ही बता दिया कि इंडिया की बैटिंग जो सब बोल रहे थे कि बॉलर के सामने टिक नहीं पाएगी इंडिया की बैटिंग, तो हमारे के एल विराट, रोहित और शुभमन ने आने भी नहीं दिया किसी को बैटिंग के लिए। और शाहीन अभी उतना फिट नहीं है क्योंकि वो 145 प्लस बॉल डालते थे, लेकिन इंजरी की वजह से अभी उनका 135 ही चल रहा है, तो अभी उतना फिट नहीं है तो डोमिनेट उतना कर नहीं पाएँगे। और हारिस रऊफ भी इंजर्ड ही रह रहे हैं, पिछला वार्म अप मैच में भी उन्होंने 10 के रन रेट से करीब रन पिटाया है। तो और ना, नसीम शाह तो अभी इंजर्ड ही है, तो हमको तो नहीं लगता कि। और उनके जो मेन स्पिनर है शादाब खान, तो उनको तो रोहित शर्मा ने बता ही दिया था एक ओवर, वो शायद भूल भी नहीं पाएँगे अभी।
हार्दिक पांड्या भी।
हाँ हाँ, तो वो भूल नहीं पाएँगे। तो इंडिया मेरे को लगता है 95 डोमिनेट ही करेगा, 5% ही रह पाएगा पाकिस्तान मैच में।
बिल्कुल प्रभा, आपके साथ जो क्रिकेटिंग फैंस हैं उनका जोश देख करके तो ये लग रहा है कि वो मान के चल रहे हैं कि team india जो है वो इस बार वर्ल्ड कप लेकर के ही आएगी और 2011 के बाद से एक बार फिर से जो वर्ल्ड कप है वो इंडिया के खेमे में ही आएगा। लेकिन हम थोड़ी स्ट्रेटजीज और टेक्निकलिटीज की बात कर लेते हैं। सुभाष जी हमारे साथ जुड़े हुए हैं। सुभाष जी, पिच के बारे में अभी बात कर रहे थे, फैंस जो हैं वो भी बात कर रहे थे, और जैसा कि हमने देखा है कि जो भी सब कॉन्टिनेंट जितने भी पिचेस होते हैं और वहां पे और जो दूसरे जगह की जो टीम होती है उनको स्पिन बॉलिंग जो है वो खेलने में कहीं ना कहीं दिक्कत आती है। लेकिन अगर मैं इंडियन स्क्वाड की तरफ एक बार नजर डालूं तो उसमें मुझे बस एक कुलदीप यादव जो है वो एक परमानेंट स्पिनर के तौर पे दिख रहे हैं। आपको क्या लगता है कि और स्पिनर होने चाहिए थे टीम स्क्वाड में?
नहीं देखिए, जो वनडे जो वर्ल्ड कप टूर्नामेंट है ना, इसमें विकेट का बहुत ज़्यादा ये नहीं रहेगा कि ये विकेट हम फास्ट विकेट बना ले, ये स्पिन बॉलिंग का फेवरेबल विकेट बना, इस तरह नहीं होगा।
जी। जी। हम्म। अच्छा।
क्या कि ये जो मैचेस है ये बेसिकली आपका वनडे क्रिकेट है ना, वो वनडे क्रिकेट में वाइट बॉल का क्रिकेट है, जो बॉल अपना रफ्तार से चलता है।
हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। हम्म। हम्म,
रेड बॉल वाइट बॉल में थोड़ा सा फ़र्क है, उसका जो मूवमेंट है, उसका जो स्पीड है, तो इसीलिए आपको बैटिंग करके ये टूर्नामेंट जीतने पड़ेगा। बॉलिंग आपको अच्छा करके बैट्समैन को कंटेन कर सकते हैं, अच्छा फील्डिंग करके रन को रोक सकते हैं, लेकिन अगर ये स्ट्रेटेजी होगा कि हम विकेट बनाए spin track, one day cricket का पर्सपेक्टिव हम बोल रहे हैं, हम आपको नहीं बोल रहे हैं कोई डेज मैच का।
हम्म। हम्म।
वनडे क्रिकेट में आपको विकेट को फेवरेबल बनाना ही पड़ेगा बैट्समैन का। आपको बॉलिंग जगह में डाल के आपको फील्डिंग करके ही माने टीम को जिताना है।
बिल्कुल।
अगर ये स्ट्रेटजी कभी अगर इंडिया लेता है कि हम उसको स्पिन से बीट कर देंगे, क्योंकि आप देखिए जितने भी टीम है, न्यूजीलैंड टीम हो या ऑस्ट्रेलियन टीम हो या पाकिस्तान टीम हो, हर टीम में अच्छा अच्छा स्पिनर है। वो स्पिनर आपको फिर प्रॉब्लम करेगा इस बैट्समैन का, वो जो स्पीड है, उसका जो स्ट्राइक रेट है, उसमें परेशानी होगा।
हम्म। बिल्कुल, एक और टीम है सुभाष जी जो कि सबसे ज्यादा बैलेंस टीम कही जा रही है इस पूरे क्रिकेटिंग टूर्नामेंट में, और वो है इंग्लैंड।
हाँ।
क्योंकि वो लगभग लगभग आप मान के चलिए कि आठवें नौवें नंबर तक उसके जितने भी खिलाड़ी वो सब बैटिंग कर सकते हैं। आपको क्या लगता है कि, और इस बार जो आंकड़े निकाल रहा था जब मैं इस पूरे टूर्नामेंट के बारे में थोड़ी जानकारी जुटा रहा था, तो उसमें जान, जानने को मिला कि इंग्लैंड जो है वो सबसे ज्यादा ओल्ड टीम है। अगर हम एज के बारे में बात करें तो जितने भी खिलाड़ी उनकी जो औसतन एज निकाली जाए तो सबसे ज्यादा वो बड़ी टीम है, मतलब एज वाइज। क्या इंपैक्ट पड़ेगा इसका इस पूरे टूर्नामेंट में इंग्लैंड की तरफ से?
देखिए, इंग्लैंड टीम का हम लास्ट मैच देखें, England team one of the favourite team है।
हम्म। जी।
उसका जितने भी बैट्समैन है काफ़ी एक्सपीरियंस्ड है, उसका जो बॉलिंग यूनिट है वो भी बहुत डिसिप्लिन्ड है।
हम्म। जी।
लेकिन बात है कि जब एक रफ्तार से मैच होगा, मैंने दो टीम का अंदर में एक स्पीड भी बहुत बड़ा चीज़ है, उस स्पीड में हो सकता है इंग्लैंड कहीं पीछे हो जाए, लेकिन इस मामले में जहाँ तक पोटेंशियल है, जहाँ तक अंडरस्टैंडिंग है क्रिकेट का, उसमें इंग्लैंड भी बहुत एक फेवरेट टीम है इस टूर्नामेंट के लिए।
हम्म हम्म। जी।
लेकिन आ, सारा कंपोजिशन को देखते हुए मैं बार बार एक चीज़ स्ट्रेच कर रहा हूँ कि इस बार का जो भारतीय टीम का जो कंपोजिशन बना, ओपनिंग बैट्समैन से लेकर मिडल ऑर्डर से बैट्समैन से लेकर ऑलराउंडर और बॉलिंग स्क्वाड, ये फोर यूनिट को अगर आप लें, काफ़ी परफॉर्मेंस बेस्ड सिलेक्शन हुआ।
जी। हम्म। हम्म।
माने ये जो टूर्नामेंट जितना हुआ आईपीएल से लेके एशियन कप से लेके जितना भी टूर्नामेंट्स इंडिया रिप्रेजेंट किया, जिसके चलते उसका जो प्लेयर जिस पोजीशन में जहां प्लेयर की ज़रूरत है उस तरह का चयन हुआ है।
जी, बिल्कुल। हम्म।
तो
आपको क्या लगता है, बिल्कुल, आपको क्या लगता है सुभाष कि इस बार जो बैट्समैन की अगर हम बात करें, टॉप ऑर्डर हो या फिर मिडल ऑर्डर हो, सबसे अच्छे फॉर्म में कौन दिख रहा है? मतलब एक नाम मैं आपसे जानना चाहता हूं और एक बॉलर का भी नाम बताइएगा team india से जो आपको लगता है कि सबसे अच्छा अभी फॉर्म में चल रहा है और सबसे अच्छा परफॉर्मेंस देने वाला है।
देखिए, परफॉर्मेंस अगर अच्छा है तो वो शुभमन गिल का है।
जी।
ये उनका जो स्ट्राइक रेट है, कंसिस्टेंसी, सबसे बड़ा कंसिस्टेंसी, कंसिस्टेंटली अगर कोई रन कर रहा है वो शुभमन गिल।
हम्म। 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 हम्म।
लेकिन बाकी जो बैट्समैन है कंसिस्टेंट नहीं है, लेकिन परफॉर्म कर रहे हैं, परफॉर्म करके उसका टीम में जगह हुआ।
हम्म। हम्म।
वो सूर्य कुमार यादव हो, वो आपका जो विकेट कीपर बैट्समैन है उसका भी सिलेक्शन उस तरह, हाँ, ईशान किशन हो, ये और एक जो राहुल जो है उसका भी जो सिलेक्शन हुआ, विराट कोहली खुद अपना फॉर्म में है।
हम्म। ईशान किशन। जी। जी।
तो हमको लगता है कि ये जितना भी बैट्समैन है सबको देखते हुए अमंग द यूनिट में कंसिस्टेंट ज़्यादा शुभमन गिल है, लेकिन सभी बैट्समैन समय समय पर जब जरूरत पड़ रहा है परफॉर्म कर रहा है।
हम्म। शुभमन गिल। हम्म। बिल्कुल, हम प्रभा के पास एक बार वापस से जाना चाहेंगे, हमारी सहयोगी जुड़ी हुई हैं, क्रिकेटिंग फैंस हैं वहां पर, वो लगातार आ, हम हमसे रूबरू हो रहे हैं और अब दर्शकों को अपने एक्सपीरियंसेस बता रहे हैं। प्रभा, जानना चाहूंगा कि उनके हिसाब से कौन सा ऐसा प्लेयर है जिनके ऊपर वो एक प्लेयर का नाम बताएंगे, एक बैट्समैन और एक बॉलर team india में से, जिसके ऊपर वो खुले में दाव लगा सकते हैं और ये कह सकते हैं कि ये प्लेयर जो है team india की तरफ से इस बार सबसे अच्छा प्रदर्शन करने वाला है।
अच्छा, तो यहाँ पर हम प्लेयर ऑफ द मैच की बात कर रहे हैं जो पहले से डिक्लेयर करके रखते हैं सब अपने अपने फैन बेस के हिसाब से। एक एक नाम जल्दी जल्दी से लेना चाहूंगी, अम, आप बताएं बैट्समैन और बॉलर।
बिल्कुल।
मेरे तरफ से बैट्समैन तो विराट भाई है, ऑलवेज रहेंगे, और बॉलर है मोहम्मद सिराज।
मेरे बैट्समैन कोहली और बॉलर बुमराह।
मेरा बैट्समैन के एल राहुल और बॉलर सिराज।
बैट्समैन में तो कोहली का कोई टक्कर है नहीं, तो कोहली और बॉलर में सिराज।
बैट्समैन में कोहली और बॉलर में सिराज।
बैट्समैन में shubhman gill और बॉलर में जसप्रीत बुमराह।
चलिए, सबसे कुछ अलग था। अच्छा, एक और चीज़, क्योंकि सारे लोग कोहली कोहली का बार बार नाम ले रहे हैं, लेकिन विराट कोहली का है कि अभी पिछले एक साल या दो साल में मैचेस बहुत कम खेले हैं उन्होंने, और पिछले एक दो साल में उतने जितने एग्रेसिव दिखता है उनका परफॉर्मेंस उतना नहीं था, तो इतना एक्सपेक्टेशन क्यों है विराट से?
मैम वो कम इसलिए खेले क्योंकि वो सारा अपना एनर्जी वर्ल्ड कप के लिए ही बचा के रखे थे। पांच सेंचुरी तो उनका फिक्स ही है इसमें, उससे कम तो मारेंगे ही नहीं।
अच्छा,
झूठ निकला था।
मारेगा वो, वो पांच मारेंगे ही।
चलिए आप बताइए क्या रीज़न है?
जैसे जैसा के एल राहुल अभी अपने फॉर्म पे चल रहे हैं, वो वो अपने एन सी ए से अपना हर एक रिकवरी को पूरा करके आए हैं। अभी इंजरी के बाद वो एन सी ए पे जाके नेट्स पे प्रैक्टिस किए हैं, अपना जितना भी खामियां था उसको भर के वापस से फिर से आए हैं, तो वो अच्छा फॉर्म भी उनका चल रहा है, इसी के लिए मैंने उनको चूज़ किया है।
अच्छा, अभी वो अग्रेसिव तरीके से खेलेंगे या फिर जैसे जब वो कैप्टन बने थे तो थोड़ा उनका एग्रेशन, जो एग्रेशन हम कहते हैं वो कम हो गया था, वैसा रहेगा?
विराट कोहली का ना आप बात कर रहे हैं, तो
हाँ,
विराट कोहली का एग्रेशन कम हो गया है प्रभा, लेकिन एक और चीज है कि चूंकि होम टीम है और इस बार इंडिया में ही वर्ल्ड कप हो रहा है, यहाँ पे ही सारे स्टेडियम्स जो हैं वो खचाखच भर जाएंगे।
वो
फैंस है, आप भी फैन हैं, मैं भी एक फैन हूँ, सुभाष जी हमारे साथ हैं वो भी एक फैन है, तमाम दर्शक जितने लोग देख रहे हैं वो भी क्रिकेट के बहुत बड़े फैन हैं। तो इसका कितना बड़ा प्रेशर होता है जो होम टीम होती है, क्योंकि team india लगातार जितनी ज्यादा उम्मीदें बढ़ते जाती है उतना ज्यादा प्रेशर बढ़ते जाता है। आपको क्या लगता है कि फैंस से जानने की कोशिश करूंगा कि कितना ज्यादा प्रेशर हो पाएगा इस बार team india के पास?
पहली बात तो जो हम कह रहे हैं कि क्योंकि इंडिया में ही ये वर्ल्ड कप होने वाला है तो ऑडियंस जो है इंडिया की ज़्यादा रहेगी, तो प्रेशर रहता है, लेकिन सपोर्ट ज़्यादा रहता है। और क्योंकि क्रिकेट फ़ैन इंडिया में बहुत है, तो एक और कॉमन चीज़ देखी गई है कि क्रिकेट चाहे जहां भी हो रहा हो दुनिया में, वहां पर 60% 50% इंडियन क्रिकेट फैंस पहुंच जाते हैं, तो वो सपोर्ट तो हमेशा ही रहता है।
बिल्कुल।
लेकिन हाँ, क्योंकि 2011 के बाद ये दोबारा 14 साल के बाद मौका मिला इंडिया को कि वो फिर से मेज़बानी करे वर्ल्ड कप की, तो प्रेशर है, उम्मीद है बहुत सारी चीज़ों को लेकर के। और कंपटीशन के तौर पर हम जो बात कर रहे हैं, अलग-अलग प्लेयर्स की बात कर रहे हैं, ऑलराउंडर्स या हमने बैट्समैन की बात की, बॉलर्स की बात की, अगर म, कहें कि ड्रॉबैक्स की जो हम बात करते हैं, कमज़ोरी है कहीं कुछ जहां पीछे रह सकता है team india?
कमज़ोरी तो वैसे बोलने से रहेगा तो के एल राहुल इंजरी के बाद आए हैं तो उनका थोड़ा रह सकता है और वैसे तो कुछ है नहीं।
हम्म। अच्छा, वैसे कोई अभी कमजोरी नहीं है।
देखिए, खेल में कमज़ोरी ये सब कुछ होता नहीं है, बस खेल है।
हम्म।
जो बोला हमारे संवाददाता ने कि वो फनी गेम है क्रिकेट एक, तो कुछ भी हो सकता है, खेल है, सब अपने तरफ से पूरा प्रिपरेशन करके आते हैं।
हम्म। अच्छा, फनी गेम है आप बोल रहे हैं, लेकिन क्योंकि जैसे हमारे सुमित जो है एंकर, वो भी पूछ रहे हैं कि इंडिया में हो रहा है, प्रेशर ज़्यादा है, क्योंकि जितने भी फैंस हैं वो ज़्यादा उम्मीद कर रहे हैं कि नहीं अगर यहाँ पर वर्ल्ड कप हो रहा है तो यहीं जीतना चाहिए, तो टीम पर भी तो उसका प्रेशर होता है।
हाँ। नहीं, प्रेशर आप इसको सोचिएगा तो वो प्रेशर है, आप इसको सपोर्ट में भी ले सकते हैं। तो सभी टीम ने ये हमेशा कहा, ये प्लेयर ने, कि यहाँ पे हमारे इंडियन टीम को जहाँ गए हैं हम लोग को सपोर्ट मिला है, तो उस चीज़ को एज अ पॉजिटिव हम लोग लेके चलते हैं। प्रेशर तो होता ही है, खेल है तो प्रेशर रहेगा, वर्ल्ड कप है, चार साल बाद आता है, तो एज अ पॉजिटिव लेते हैं, सपोर्ट है।
अच्छा, सपोर्ट और क्योंकि प्रेशर की बात कर रहे हैं तो जब भी टीम परफॉर्म करती है तो अगर जीती टीम तो उसका श्रेय कैप्टन को जाता है और अगर हारी तो उसका दोषी भी कहीं ना कहीं कैप्टन को ही मानते हैं।
तो परफॉर्मेंस होगा।
तो इसमें रोहित को ऐसा लगता है कि रोहित पर कितना प्रेशर होगा कि जीतेगी इंडिया की नहीं?
नहीं नहीं, वैसे वो बहुत सारे मैचेस में कैप्टनसी कर चुके हैं, जैसे आईपीएल पे और बहुत सारे डोमेस्टिक टूर्नामेंट में भी वो कैप कैप्टनसी कर चुके हैं। उनको इतना ज़्यादा प्रेशर नहीं होगा कि मैं कैप्टन हूँ, ये वो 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 अपना बस अपना बेस्ट देना चाहेंगे, अपना हंड्रेड परसेंट देना चाहेंगे। वो जैसा खेलते आए वैसे ही खेलेंगे। हर एक मैच में कैप्टनसी का उनके पास ज़्यादा एक्सपीरियंस भी हो चुका है। अब जैसे पहले ज़्यादा कैप्टनसी नहीं करते थे, अभी कैप्टनसी मुंबई इंडियंस की भी करते हैं और फिर बहुत सारे ये प्रैक्टिस मैचेस में भी वो उन्होंने कैप्टनसी किया है।
अच्छा हाँ, ये एक चीज़ भी देखने को मिली है रोहित शर्मा की खास करके कि कैप्टन बनने के बाद भी एक बैट्समैन के तौर पर जो उनकी इनिंग्स जाती है उसमें उतना फर्क नहीं पड़ा। कैप्टनसी की बात करें, वाइस कैप्टन है हार्दिक पांड्या, तो उनका कितना रोल रहेगा टीम में?
मैम हार्दिक पांड्या पहले अभी बॉलिंग नहीं कर रहे थे, पर अब बॉलिंग भी कर रहे हैं, अच्छे विकेट भी ले रहे हैं, विकेट टेकर बॉलर हैं हम लोग के। अगर बोलिएगा तो वो पेसर में आते तीसरे चौथे नंबर पे हम लोग का व्यू विकेट, और बैट से भी वो रन बना ही रहे हैं। जिस तरह क्रूशियल पॉइंट पे फंसी हुई थी इंडिया, हार्दिक पांड्या और ईशान किशन ने बता दिया कि सिर्फ हम लोग टॉप ऑर्डर पे डिपेंडेंट नहीं रहते, मिडिल ऑर्डर भी हम लोग की उतनी ही पक्की है। तो प्रेशर वैसे तो कुछ हमको लगता नहीं है, क्योंकि प्रेशर तब होता जब फॉर्म ख़राब होता और मैच विनर प्लेयर, हमारे ग्यारह ही मैच विनर प्लेयर हैं और जो स्टैंड बाई में भी हैं, जो रेस्ट में भी हैं, वो सारे मैच विनर प्लेयर हैं। तो रोहित शर्मा के लिए प्रेशर ये होगा कि किसको खिलाएं या किसको बैठाएं, ये प्रेशर होगा।
अच्छा,
जीतने की प्रेशर मेरे को नहीं लगती कि होगी।
मतलब कि वो किस प्लेयर पर ज़्यादा विश्वास करते हैं।
हाँ हाँ।
अच्छा, शुभमन गिल को कहते हैं कि वो team india के प्रिंस हैं, तो लगता है कि इस वर्ल्ड कप में वो प्रिंस से किंग बन जाएंगे?
प्रिंस है। हाँ, ये हो सकता है, लेकिन किंग तो सिर्फ एक ही है, हम लोग सबको पता है, वो है विराट कोहली उनसे। लेकिन हाँ, इमर्जिंग किंग बोल सकते हैं shubman gill को कि वो बहुत अच्छे, उनका जो गेम है वो बहुत नेचुरल गेम है, वो अपना नेचुरल गेम खेलते हैं, एकदम शांत से धीरे धीरे रन बना के अपना लय में आते हैं। और जैसे कि आप अभी बोल रहे थे कि कैप्टनसी में रोहित शर्मा आप देख सकते हैं, अगर एक तो एनालाइज करें तो वो मुंबई इंडियंस का कैप्टन है, मुंबई स्टेट डोमेस्टिक में भी कैप्टनसी किए होंगे, और इंडिया के 15 में से कम नहीं भी तो वो लिमिटेड सेवन टू एट प्लेयर्स है जो उनके अंडर में खेल चुके हैं। वो ज़्यादातर समझते हैं अपने आप को, अपने प्लेयर को, इतना सारा बॉन्डिंग रहते हैं, साथ में रहते हैं, तो वो समझते होंगे कि कैसे होता है सिचुएशन। वो लोग backup backup as a plan, they are they are backing up the player, they are emerge, they try to convey player that you are the best, you are the best, you are you can do the all your best, your peak point will come.
बिल्कुल। और सुमित, एक और बड़ी बात है इस बार की रोहित शर्मा की कैप्टनसी में कि अभी तक जितने उन्होंने मैचेस बतौर कैप्टन खेले हैं उसमें उनके पास पूरी टीम थी नहीं, कभी कोहली इसमें नहीं रहते थे, कभी इसमें कोई और जो प्लेयर नहीं रहते, तो इस बार शायद पूरे तरीके से as a captain Rohit Sharma बाहर आएंगे वर्ल्ड कप में।
जी बिल्कुल। बिल्कुल प्रभा, और team india जिस तरीके से कॉन्फिडेंट भी है और जितने भी खिलाड़ी हैं वो अपने बेस्ट परफॉर्मेंस अभी दे रहे हैं। कुछ दिनों से थोड़े परफॉर्मेंस में ऊपर नीचे चल रहा था, लेकिन वापस से सारे बैक टू नॉर्मल हो चुके हैं और यही देखने को मिलेगा। और जैसा कि हमारे साथ सुभाष जी भी हैं, वो भी बता रहे हैं कि एक टीम जो है वो एक प्लेयर से नहीं बनती है, जो पूरा समीकरण है, जो टोटल प्लेइंग 11 जो होगा वो कुल मिला करके इस बार जो है वो अच्छा परफॉर्मेंस देना की कोशिश करेगा। सुभाष जी, दो ऐसे टीम है, सब कॉन्टिनेंट टीम है जो कहीं ना कहीं आ, मतलब एक कह सकते हैं कि ना ग्राफ ज्यादा ऊपर जाता है ना ग्राफ ज्यादा नीचे जाता है, वो बैलेंस चलती है, और वो है बांग्लादेश और श्रीलंका। बांग्लादेश के कैप्टन है शकीब अल हसन, अभी आईसीसी रैंकिंग में नंबर वन में ऑलराउंडर के तौर पर हैं, और शनाका जो है श्रीलंका के कैप्टन। ये दो टीम जो है वो किस तरीके से वर्ल्ड कप में देखते हैं आप इन दोनों टीम को?
देखिए, ये दोनों टीम जो है एज ए यूनिट खेलता है, उसमें किसी प्लेयर को आप अलग नहीं कर सकते।
जी बिल्कुल।
एक दो प्लेयर को आप थोड़ा सा अबव देन एवरेज, लेकिन वो एज ए यूनिट खेलता है।
हम्म। हम्म।
उनको उस दिन अगर चलने लगा तो सभी प्लेयर अच्छा करने लगता है।
बिल्कुल।
इसीलिए कभी भी श्रीलंका या बांग्लादेश को बहुत वीक टीम नहीं सोचना चाहिए, उसको उसी तरह से खेलना चाहिए जिस तरह से हम ऑस्ट्रेलिया के साथ खेलते हैं।
हम्म। वो सिचुएशन के हिसाब से खेलती है कि उस दिन का कैसा सिचुएशन है, कितने रन चेज करने हैं।
एग्जैक्टली, इसीलिए उनको उस तरह से देखना नहीं चाहिए, उनको देखना चाहिए मेरा एक ओपोनेंट है, ये मेरा फर्स्ट मैच है, इस फर्स्ट मैच में परफॉर्म करके कॉन्फिडेंस बिल्डिंग करना है, कॉन्फिडेंस नेक्स्ट मैच के लिए हमको आना है, इस तरह से खेलना चाहिए।
बिल्कुल। हम्म। हम्म। बिल्कुल। हम्म।
और उनको कहीं मौका नहीं देना चाहिए, क्योंकि वो मौका देने से एज ए यूनिट खेलता है तो वो को परेशानी करता है किसी टीम को। तो हाँ
बिल्कुल सुभाष जी, और दो ऐसे खिलाड़ी हैं जो मेरे जहन में भी आ रहे हैं जिनको लेकर के जो न्यूज़ की सुर्खियां भी बने हुए हैं, क्योंकि जब से team india की जो वर्ल्ड कप की जो स्क्वाड है वो जब से अनाउंस हुई है तब से दो प्लेयर हैं, एक तो है यजुवेंद्र चहल और दूसरे हैं शिखर धवन। ये दोनों, इनके जितने भी फैंस हैं कहीं ना कहीं नाराज हैं आईसीसी से भी और बीसीसीआई से भी कि इनको इस बार के वर्ल्ड कप में, और दोनों ऐसे प्लेयर हैं जो अच्छा परफॉर्म कर रहे हैं, ऐसा भी नहीं है कि उन्होंने खराब परफॉर्मेंस दी है जिनके वजह से उनको टीम से बाहर किया गया है। इन दोनों प्लेयर के बारे में आप क्या कहेंगे?
देखिए, हम तो पहले भी बोल चुके हैं कि ये खराब प्लेयर नहीं है।
जी।
चहल भी एक अच्छा लेग स्पिनर है, लेकिन अगर रिसेंट परफॉर्मेंस देखें तो वो जो हमारा चाइनामैन है, जो कुलदीप यादव, प्रेजेंट फॉर्म को देखते हुए कुलदीप यादव को पिक किया गया।
बिल्कुल। हम्म। हम्म। कुलदीप यादव। हम्म।
सिमिलरली धवन को आप देखिए और उधर आप शुभमन गिल को देखिए, शुभमन गिल का परफॉर्मेंस को देखते हुए उनको नहीं लिया गया।
हम्म।
गुड प्लेयर्स, ये सिलेक्शन बेस्ट प्लेयर के अंदर में बेस्ट है, तो इसीलिए उनको सिलेक्शन नहीं हुआ, मतलब खराब नहीं है, अच्छा ही में एक अच्छा जो शुभमन गिल हुआ।
मतलब बेस्ट ऑफ द बेस्ट में अगर चुनना था तो ये टॉप 11 चुने गए हैं और बाकी जो दो प्लेयर्स उनका परफॉर्मेंस भी खराब नहीं रहा है।
एग्जैक्टली खराब नहीं रहा।
इंजरीज की भी बात कर लेते हैं सुभाष जी, लगातार अभी हम देख रहे हैं कि तीन चार ऐसे जो अभी team india जो सिलेक्ट हुई है उसमें तीन चार ऐसे प्लेयर्स हैं जो रिसेंटली इंजरी से वापस आए हैं। चाहे हम बुमराह की बात कर ले, चाहे के एल राहुल की बात कर ले, हम शुभमन गिल का भी अभी अब जाकर के परफॉर्मेंस जो है वो थोड़ा सा ट्रैक पर आने लगा, नहीं तो बीचे बीते कुछ मैचों में उनका परफॉर्मेंस भी बहुत लो रहा था। ये कितना ज्यादा इंपैक्ट करेगी इंजरीज, क्योंकि एक लंबे समय तक दोनों प्लेयर्स जो हैं वो बाहर थे।
देखिए, जहाँ तक के एल राहुल का बात है, के एल राहुल ऑलरेडी रिसेंट कुछ परफॉर्मेंस में प्रूव किया कि वो अभी फिट है।
जी। बिल्कुल।
मेरा एक ही ऑब्जर्वेशन है, जो के एल राहुल विकेट कीपिंग जो कर रहा है, वो विकेट कीपिंग में कभी-कभी उनका फिटनेस दिखता है कि not up to the mark, ये हमको दिखा। लेकिन आपका पास एक ऑल्टरनेटिव है जो ईशान किशन है, जो आप उनको विकेट कीपिंग भी करा सकते हैं, एट द सेम टाइम वो प्रेशर में भी बैटिंग कर सकते हैं और जब स्लॉग करने के लिए आएगा उस टाइम कर सकते हैं, वो वो अपना साबित कर चुके हैं।
बिल्कुल। हम्म। हम्म।
और जहाँ तक बुमराह की बात है, बुमराह देखिए फिट होकर आया, ऑलरेडी एग्जीक्यूट किया, फर्दर अगर चोट भी लगता है तो उसका ऑल्टरनेटिव बैट्समैन जो है, बहुत सारा बॉलर जो है वो काफ़ी अच्छा परफॉर्म कर रहा है।
हम्म। जी।
आपके पास शमी है, आपका पास जो जो पेस बॉलर का जो स्लॉट है वो उसको जगह लेके आराम से परफॉर्म कर सकते हैं।
बिल्कुल। एक और बड़ी टीम है जिसका नाम हम सभी जानते हैं, वो है साउथ अफ्रीका। टेम्बा उसके कैप्टन है, इस बार पूरी टीम को लेकर के आए हैं इस मैदान में जीतने के लिए, और इनको चोकर्स माना जाता है। कहा जाता है कि ये कभी भी टेबल को पलट सकते हैं, कभी भी मैच बदल सकते हैं, पूरे टूर्नामेंट को बदल के रख सकते हैं। कई सारे रिकॉर्ड्स जो हैं इनके नाम पर हैं। ये टीम जो है वो कितना इंपैक्ट डालेगी सुभाष जी?
देखिए, साउथ अफ्रीका हमेशा अगर स्टैटिस्टिक्स देखें, हर साल वर्ल्ड कप के पहले उसका बारे चर्चा होता है, लेकिन एक चीज़ साबित हो गया कि जब 50-50 मैचेस होता है, जब उस तरह का इम्पैक्ट रहता है कि ये मैच जीतना ही है, उस समय पर साउथ अफ्रीका कभी परफॉर्म नहीं किया।
जी। हम्म। हम्म। जी। हम्म।
इसीलिए अभी साउथ अफ्रीका बारे में हमको कुछ नहीं बोलने चाहते, बिकॉज उसका वो परफॉर्मेंस नहीं है। स्टैटिस्टिक्स अच्छा है, मेगा इवेंट्स में मेगा परफॉर्मेंस, सिक्स समय पे परफॉर्म करना, सेमीफाइनल में परफॉर्म करना, क्वार्टर फाइनल में परफॉर्म करना, ये मैच जीतने से हम आगे जाएंगे।
हम्म। मतलब जब हम्म। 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 हम्म।
उस टाइम हमेशा अभी तक वर्ल्ड कप का जो ट्रैक रिकॉर्ड है, साउथ अफ्रीका अभी भी ये प्रूफ नहीं कर पाया। उस मामले में न्यूजीलैंड काफ़ी प्रूफ कर चुका है, इंग्लैंड प्रूफ कर चुका है।
बिल्कुल। हम्म।
तो इसीलिए हम साउथ अफ्रीका को अभी उस तरह से देख नहीं रहे। टूर्नामेंट चलते चलते हो सकता है कि लगे कि नहीं अच्छा परफॉर्म कर।
बिल्कुल, प्रभा के पास एक बार दोबारा जाना चाहूंगा। प्रभा, जितने भी फैंस हैं उनसे एक सवाल रहेगा मेरा डायरेक्टली कि इंडिया के अलावा कोई एक ऐसी टीम बताएं अपने पसंद की, हालांकि ये कहना मुझे लग रहा है कि उनके लिए बहुत मुश्किल होने वाला है, लेकिन फिर भी दिल पे पत्थर रख के एक टीम ऐसी बताएं अपने अपने इससे जो उनको लगता है कि team india के बाद ये सबसे बढ़िया टीम होने वाली वर्ल्ड कप में।
चलिए, आप लोग तक वो सवाल आ चुका होगा कि इंडिया के बाद अगर कोई वर्ल्ड कप जीतता है तो कौन हो?
मेरे लिए तो पाकिस्तान है, क्योंकि क्योंकि कंट्रोवर्सी कंट्रोवर्सी भी इंडिया और पाकिस्तान का बहुत ज़्यादा ह्यूज है और प्लेयर्स भी मेरे को पाकिस्तान के बहुत बढ़िया लगते हैं।
पाकिस्तान है।
एज अ सेकेंडरी सेक्शन आप बोलेंगे तो मेरे लिए वो है। तो जैसे वो वहाँ का माइंडसेट, वहाँ का माइंडसेट ही अलग है पाकिस्तान का। वो प्लेयर खेलते, वो खेलते नहीं है, वो तोड़ते हैं। हम लोग बहुत सारे प्लेयर देखे पुराने, शोएब अख्तर हो गए, वकार यूनिस, उमर गुल, ये सब जो प्लेयर थे ये सब एक हाई लेवल परफॉर्मेंस प्लेयर है। और वेस्ट इंडीज़ तो बाहर है, लेकिन वो मेरी थर्ड थी तो, लेकिन पाकिस्तान बहुत अच्छे लगते हैं और वो सेकेंड टाइम में
चलिए आप बताइए।
मेरे हिसाब से न्यूजीलैंड, क्योंकि केन विलियमसन की कप्तानी पे किसी को शक नहीं होना चाहिए, क्योंकि अच्छे हर शुरू से ही वर्ल्ड कप में किसी भी नॉकआउट टूर्नामेंट में वो अच्छे परफॉर्मेंस कर रहे हैं। तो न्यूजीलैंड मेरी सेकेंड टीम है इंडिया के बाद।
कैप्टनसी के बेसिस पर जैसे अभी तक जा रही है वो टीम। आप बताइए।
जैसे मेरा इंग्लैंड है, इंग्लैंड की ये खास बात है कि उनके दस नंबर तक बल्लेबाज है और फिर कोई भी बॉलिंग भी कर सकता है, हर कोई अच्छा से। इसी के लिए मेरा दूसरा टीम इंग्लैंड है।
चलिए आप बताइए।
मेरे लिए फाइव टाइम चैम्पियन ऑस्ट्रेलिया, वो बहुत परफेक्ट कॉम्बो है उसका, पूरा टीम जो है पूरा बैलेंस लगता है हमको।
हम्म।
जितना बॉलर हैं, टॉप बॉलर्स हैं, हेजलवुड हो गए, पैट कमिंस, स्टार्क, स्पिनर में ऑलराउंडर में आप ले लीजिए तो मैक्सवेल हो गए, और बैट्समैन में आप ले लीजिए स्मिथ हो गए, वार्नर हो गए, तो ये सब अभी फॉर्म में है।
वार्नर तो अभी लास्ट खेल रहे हैं तो लगता है कि कमाल करेंगे।
और तो और एक्चुअली में है क्या कि वो सब एक्चुअली बहुत ज़्यादा खेल चुके हैं इंडिया में, वो सब कंडीशन, इंडिया कंडीशन बहुत ज़्यादा मतलब जानते हैं, बहुत जल्दी अडेप्ट कर सकते हैं, कर जाते हैं।
हम्म।
तो ऑस्ट्रेलिया बहुत मेरे लिए तो दो नंबर पे रहेगी, सेकंड नंबर पे।
चलिए आप बताइए, इंडिया के बाद कौन जीत सकता है?
इंग्लैंड जीत सकता है, क्योंकि बेन स्टोक्स वो अगर रह गया तो वो तो मार के जिता ही
अच्छा
बेन स्टोक्स हो जाता है।
देगा, बेन स्टोक्स कर ही देगा वो।
चलिए आप बताइए।
इंग्लैंड ही लगता है क्योंकि बहुत ज़्यादा एग्रेसिव क्रिकेट खेलने लगा है। पहले जो खेलते थे वो अब नहीं है। अब बेसबॉल क्रिकेट ज़्यादातर खेलने लगे हैं। जैसे बेन स्टोक्स को देखें, बेन स्टोक्स 2016 टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में देखिए चार छक्के खाए थे कार्लोस ब्रैथवेट से, उसके बाद उनका परफॉर्म देखिए। ऐसे जीता है वो, वर्ल्ड कप जीता है फिफ्टी ओवर, फिर टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप भी जीता है। इसलिए मुझे लगता है कि इंग्लैंड।
इंग्लैंड। चलिए यहाँ पर चार पांच नाम आ गए सुमित। और जैसे हम लोग ये तो बोल रहे हैं कि टॉप कॉम्पिटिटर्स इंडिया के क्या कौन से हो सकते हैं, दो अंडरडॉग्स की भी मैं बात करना चाहूंगी, श्रीलंका और बांग्लादेश, उनकी बात हो रही है, तो उनका क्या लगता है क्या परफॉर्मेंस होगा? क्योंकि जैसे श्रीलंका का थोड़ा अभी इंजर्ड टीम चल रहा है, कैप्टन भी थोड़ा अभी सब स्ट्रगल कर रहे हैं, बांग्लादेश का ऐसे एशिया कप में बहुत अच्छा परफॉर्मेंस था।
बहुत अच्छा परफॉर्मेंस था। हाँ, हम लोग बोल सकते हैं ऐसा बैकवर्ड टीम है बांग्लादेश और श्रीलंका, लेकिन वो लोग अभी एशिया कप में भी बहुत अच्छा परफॉर्म किए थे।
वो वीक नहीं बोल सकते, पर वो लोगों की टीम बिल्ड, टीम स्पिरिट नहीं है, मीन्स वो लोग टीम बिल्ड नहीं कर पा रहे हैं कि किसको कहाँ पे क्या, कैसे किस सिचुएशन में बॉलिंग करवाना, बैटिंग करवाना। हाँ, वो इंडिया में आके समझ सकते हैं, साकिब अल हसन भी खेले हुए हैं इंडिया में शायद, वो आईपीएल और श्रीलंका के प्लेयर है दो तीन जो खेलते ही हैं, मलिंगा रहेंगे उनके साथ जो बैक सपोर्ट देंगे उनको बहुत ही बहुत ही ज़रूरी है मलिंगा का बैक सपोर्ट। और बहुत मीन्स बोल सकते हैं कि हाँ है वो लोग में बैकवर्ड बोल सकते हैं।
मतलब श्रीलंका कभी फाइनल्स में रहा है एक टफ कंपटीशन, अभी अंडरडॉग्स में आ गया है।
ये मैम उनके बैड लक भी बोल सकते हैं क्योंकि संगकारा, जयवर्धने और ये जयसूर्या ये सब के बाद प्लेयर आ नहीं पाए उस तरह के, उस लेवल के, और आ भी नहीं सकते जिस लेवल की उन लोग की थी। तो अभी वो लोग जूझ रहे हैं, लेकिन टक्कर दे सकते क्योंकि श्रीलंका और ये बांग्लादेश का कंडीशन सिमिलर इंडिया जैसा ही रहता है। तो ये चीज़ है कि वो जीत नहीं पाएंगे, लेकिन ये किसी को किसी का सपना ज़रूर तोड़ देंगे ये दोनों टीम, मेरे को ऐसी लगती है।
अच्छा, मतलब कुछ
हाँ।
प्रभा, हम लोग स्टैटिस्टिक्स की बात कर रहे थे, एक बड़ा ही अजीब सा आंकड़ा है और वो ये है कि पिछले तीन वर्ल्ड कप जहां भी हुए हैं, 2011 की हम बात कर लें, उसके बाद हम बात कर लें 15 की और 2019 की, तो जिस जिस जगह पे ये जिस जिस कंट्री में ये खेला गया है टीम, वही टीम जीती है इस पूरे मैच को, इस पूरे वर्ल्ड कप को।
अलग शायद देखने को मिल सकता है।
तो क्या इंडिया की बारी है इस बार, इंडिया मेजबानी कर रहा है, तो क्या इंडिया के चांसेस इस तरीके से भी बढ़ जाते हैं कि इंडिया इस बार जीतेगी वर्ल्ड कप?
बिल्कुल, जैसा कि हमने पहले भी कहा था सुमित, दिल की बात आ जाती है इसमें और लगता है कि इंडिया ही ट्रॉफी जीतेगी। और आप जिस तरीके से आंकड़े बता रहे हैं वो और ज़्यादा शुभ संकेत दे रहा है हमारे लिए कि शायद जो ट्रॉफी है वर्ल्ड कप की वो यहीं आने वाली है।
बिल्कुल शुभ संकेत दे रहा है। और सुभाष जी से भी हम बात कर लेते हैं इसी चीज को लेकर के। सुभाष जी, स्टैटिस्टिक्स आपने देख ली कि पिछले तीन बार से 2011, 15 या 19 की हम बात करें तो जिस जगह पे खेला गया था वो वर्ल्ड कप, वही टीम जीत करके लाई है। इंडिया क्या इस बार ऐसा हो सकता है, ऐसे प्रोबेबिलिटीज हैं कि 2011 के बाद एक बार फिर से ऐसा मौका बने?
देखिए, ये प्रोबेबिलिटी तो हमेशा रहेगा, क्योंकि आपका जो दर्शक है वो आपको हमेशा सपोर्ट करेगा, जो भी एक्शन आप लेंगे आपको हमेशा ऑल आउट सपोर्ट करेंगे।
हम्म। जी। बिल्कुल बिल्कुल। हम्म।
सेकेंडली, आपका जो एटमॉस्फेयर है, आपका जो विकेट्स है, आपका जो सारा चीज़ है, सब ग्राउंड में हर प्लेयर खेल चुका है, एडवांटेज उसको पता है ये क्या एडवांटेज है, क्या डिसएडवांटेज है, किस वेदर में कहाँ पर, बेंगलोर में कैसे खेलेंगे, कलकत्ता में कैसे खेलेंगे, अहमदाबाद में कैसे खेलेंगे, ये तो एडवांटेज है।
हम्म। हम्म। बिल्कुल। जी।
मेरा ये कहना है कि ये सब एडेड पॉइंट्स है टीम कॉम्पोजिशन के साथ, लेकिन जो जीतने के लिए जो चाहिए इंडियन टीम को, इंडियन टीम को हर मैच में उसको उस तरह से स्ट्रेटेजी बनाना पड़ेगा।
बिल्कुल। बिल्कुल।
एक एक मैच से दूसरा मैच के बारे में सोचना पड़ेगा, ना कि आज हम फर्स्ट राउंड का मैच खेल रहे हैं तो हम सेमीफाइनल के बारे में सोच रहे हैं। दर्शक को भी नहीं सोचना चाहिए, जिस मैच खेल रहे हैं उसका जो स्ट्रॉन्ग पॉइंट्स है, उसका जो वीक पॉइंट्स है, उस तरह से स्ट्रैटेजी करके, जैसे आप देखे होंगे महेंद्र सिंह धोनी जब वर्ल्ड कप चैंपियन हुआ था, धोनी का ये स्टेटमेंट आया था, मतलब मैंने हमेशा एक एक मैच में कंसंट्रेट किया, जिस मैच को खेल रहे हैं हम उस मैच के बारे में सोच रहे हैं, सोचते हुए नेक्स्ट मैच जब पहुंचे तो उस स्टेज में जाके फिर सोचे।
बिल्कुल। बिल्कुल। बिल्कुल, करंट मैच का क्या सिचुएशन चल रहा है उसके हिसाब से सोच करके आगे टीम प्रोग्रेस करती है। सुभाष जी, एक आखिरी सवाल आपसे लेना चाहूंगा, आपके हिसाब से टॉप फोर ऐसे कौन सी कंट्रीज होंगी, टीम होगी जो इस बार जो है वो सेमीफाइनल में जाएगी और उसके बाद फिर आगे फाइनल का रास्ता तय करेगी?
देखिए प्रेजेंट जो परफॉर्मेंस है और स्टैटिस्टिक्स है उसमें भारत, हाँ, हमेशा हमेशा बोलते आ रहे हैं कि इंडिया होना चाहिए, उसके बाद ऑस्ट्रेलिया, न्यूजीलैंड एंड पाकिस्तान।
जी। एक तो इंडिया हम मान के चल रहे हैं जी, दूसरी जी बिल्कुल, हम्म, तो इंग्लैंड और साउथ अफ्रीका कहीं ना कहीं आपके सिलेक्शन से अभी फिलहाल बाहर है।
हाँ,
तो प्रभा, आपके पास दोबारा जाना चाहूंगा और क्योंकि हम अंतिम मोड़ पर हैं और आपसे जानने की कोशिश करेंगे कि जो वहां पे जितने भी फैंस आपके साथ जुड़े हुए हैं उनके हिसाब से टॉप फोर जो टीम होगी सेमीफाइनल में, या फिर ऐसी कौन सी दो टीम होगी जो इस बार वर्ल्ड कप का फाइनल खेलेगी?
एक तरफ आ जाओ क्या सर, एक तरफ आ जाओ। जी सुमित, हम फाइनल्स की अब सीधे मान लीजिए बात कर रहे हैं कि इंडिया तो पहुंच गया है, इंडिया के सामने कौन होगा?
इंडिया के सामने मेरे हिसाब से पाकिस्तान, क्योंकि क्योंकि पाकिस्तान इंडिया में कभी खेले नहीं और जितने भी अनदर कंट्रीज है ऑस्ट्रेलिया, इंग्लैंड, ये सबसे प्लेयर खेल चुके हैं आईपीएल में, नेशनल नेशनल क्रिकेट में। तो मेरे को जहाँ तक लगता है वो इंडिया और पाकिस्तान ही होगा। पाकिस्तान कुछ अलग करने वाला है और इंडिया तो करता ही है हमेशा। तो इंडिया का टीम भी भारी है, वो लोग ट्रॉफी भी उठाने वाले हैं और उठाएंगे ही, कंफर्म ही है।
अच्छा, अगर यहाँ पर टीम पाकिस्तान पहुंच जाती है फाइनल्स में तो बड़ा टेंशन हो जाएगा इंडिया में, नहीं?
नहीं, इंडिया में टेंशन नहीं, और खुशी हो जाएगी क्योंकि फाइनल फिर फिक्स हो जाएगा। कोई और टीम आता, न्यूजीलैंड आता, न्यूजीलैंड आता, ऑस्ट्रेलिया आता, इंग्लैंड आता, तो ये सब टक्कर दे सकते थे। पाकिस्तान क्योंकि नॉकआउट में आप लोग पहले भी देखे हुए हैं रिकॉर्ड्स हमारे कि नॉकआउट में पाकिस्तान कुछ कर नहीं पाता, खास करके क्योंकि विराट का तोड़ ही नहीं निकाल पाते उन लोग अभी तक, तो इस बार कोशिश करेंगे निकालने का, नहीं तो।
सात
अच्छा, मतलब जब इंडिया फाइनल्स में पहुंच जाती है तब क्या होता है?
पहुंच जाती तो फिर फिक्स है इंडिया कप जीतेगी और क्या। और
नहीं, क्योंकि एक दो बार ऐसा हुआ है कि सेमीफाइनल इंडिया पहुंची है फिर पहुंच नहीं पाई है फाइनल।
तो वो तो अलग चांस था, वो अलग कंडीशन था। इस बार होम ग्राउंड है हम लोग का अपना, तो इस बार कोई चांस नहीं है कि कोई दूसरा टीम जीत जाएगा।
हम्म।
इस बार इंडिया है और इंडिया ही जीतेगा।
चलिए, कोई चांस नहीं है इस बार किसी और टीम का।
कोई भी कोई भी चांस नहीं है, इंडिया ही जीतेगा।
चलिए, हम लोग बार बार इंडिया की बात कर रहे हैं और इंडिया में ये हो रहा है, तो आप लोग की अपनी पर्सनल प्रिपरेशन क्या है?
पर्सनल प्रिपरेशन तो
टीवी खोल करके देखना है सारे मैचेस।
हाँ, देखना तो है सभी मैच, एक में एक भी मैच नहीं छोड़ना।
अच्छा, और एनालाइज करके क्या team india को भेजेंगे कि अच्छा यहाँ गलती हो रही है इसको सुधार लो?
नहीं नहीं, वो तो नहीं है, लेकिन उसके लिए बहुत सारे इंटरनेशनल प्रोफेशनल एनालिस्ट बैठे हुए हैं वहाँ पे, लेकिन एज मेरे तरफ से तो इंडिया ही जीतेगी और इंडिया को ही जीतना पड़ेगा क्योंकि एज अ होम ग्राउंड है। तो मेरे मैं हमेशा इंडिया सपोर्ट करता हूँ।
अच्छा, मतलब आपने पूरे इंडिया के फैंस का वो बात कह दिया कि जीतना ही पड़ेगा, वो प्रेशर जो हम बात कर रहे थे सुमित, वो यहाँ पर आ गया। चलिए, हमने आंकड़े बहुत सारी चीज़ें बोल ली कि ये प्लेयर कैसा परफॉर्मेंस है, वो टीम वो कंट्री वैसा खेल रही है, लेकिन लास्ट में एक ही नाम जो है वो स्टेडियम में गूंजेगा,
इंडिया।
इंडिया इंडिया में।
बिल्कुल इंडिया ही जीतेगा। और इसी अ, मुझे लगता है कि एक उम्मीद प्रे और जो हम कहते हैं ना दुआओं में हर जगह ये होगा कि वो जो ट्रॉफी है वो वर्ल्ड कप के नाम ही हो। और यही कारण भी है कि आज हम इस Samachar Plus में भी एक काफ़ी अच्छा माहौल बन गया है सुमित वर्ल्ड कप को लेकर।
बिल्कुल प्रभा, और हम सबसे पहले तो जितने भी हमारे क्रिकेटिंग फैंस हमसे जुड़े उन सभी का धन्यवाद देना चाहेंगे और साथ ही हमारे साथ जो क्रिकेटिंग एक्सपर्ट हैं सुभाष चैटर्जी जी, उनका भी बहुत बहुत शुक्रिया देना चाहेंगे और चाहेंगे कि इसी तरीके से जितना भी आप, जितने भी दर्शक जो Samachar Plus को लगातार देखते रहते हैं, अपना प्यार, बेशुमार प्यार जो दिखाते रहते हैं, वो लगातार इसी तरीके से बरकरार रहे। और तमाम वर्ल्ड कप को लेकर के जो भी अपडेट्स आपको चाहिए वो आप हमारे तमाम सोशल मीडिया हैंडल्स पर जाकर के पल पल की अपडेट्स दे सकते हैं। फिलहाल के लिए इस पूरे महाकुंभ के ऊपर जो हमारी चर्चा हुई उसको यही विराम देते हैं, लेकिन हम कोशिश करेंगे कि क्रिकेट को लेकर के और इस पूरे वर्ल्ड कप को लेकर के जितनी भी जानकारी हमारे पास आती है वो आपसे साझा कर सके। तब तक के लिए नमस्कार।